दोस्तो अगर आपने हमारा Medical Shepard चैनल को सस्क्राब नहीं किये हो तो सबसे पहले सस्क्राब कर लें और साथ ही बेल आईकन को बटन दबा दे इससे हमारे हर अपडेट आपको मिच नहीं हो हलो दोस्तो मैं हो संधिक मुहर और आप देख रहें मेडिकल सपर दोस्तो आज हम ट्रामोक सिवी के रिलेटेड डिपली जानेगे दोस्तो अगर आपको ट्रामोक सिवी के रिलेटेड अच्छी से नोलेज है तो आप हमारे इस वीडियो को स्कीप कर सकते हो दोस्तो इसे वीडियो एक दो मिट लंबा जाने वाला तो बिना वे टाइम वेस्ट किये और दोस्तो आईए टामोक सिवी के बारे में जानते हैं दोस्तो ऐसे आप जब ट्रामोक्स भी के डब्बा को खोलेंगा आपको एक जगा पानी और एक जगा पोडर दिखाये देने को मिलेगा तो जिस डब्बा में पोडर होगा डब्बा पे हलका रॉंडिंग गोल गोल सा तल के गर्दन के नीचे होगा खोगा लकीर तो आप उस लकीर तक एक्वेली पानी मिला दे और यह से मिक्स कर लें और धियान रखे दोस्तो डोक्टर से कंसिल करके ही इसकी डोज दे दोस्तो ट्रामोक्स भी दो टोमाज निरोधक है वर्तिरोद कम करता और बेक्ट्रिया के खिलाब सिलिंद की वर्तिवितिय को बढ़ाता है जोस्तों अगर ट्रामोक्स भी के मर्पी के बात करें तो अगर एल्कॉल पीकि रखा हुआ है तो आप ट्रामोक सी भी ना ही ले तो बेटर रहे हैं क्योंकि इस से आपका किटनी खराब हो सकता है दोस्तों ट्रामोकस भी एक अंटीवेटी है अगर आप ट्रेइनेंट हो तो ट्रामीकस भी कम से कम हो या तो फिर डोक्टर एडवाइस से ही यूज़ करें क्यूंकि जातर यूज़ करने से दिनों का उच नीज़ भी हो सकता है दोस्तों इसे लेक्टेशन का दोरान भी अगर आप टामोक सीवी यूज़ करना चाहते हो तो डोक्टर की एडवाइस से यूज़ करें क्यूंकि इनमें भी बच्चों को म आप प्रोपर रूप से बच्चों को लेक्टेशन नहीं करा पाते हैं दोस्तो टामोक सिवी की पेकिंग सीरप और टेब्लेट दोनों में ही आते हैं तो अगर आप बड़े हो और ड्राइब कर रहे हो तो टामोक सिवी नहीं यूज करें तो बेटर होगा क्यूंकि अक्सर आपको रीवियो अच्छा लगा होगा आप चलते हैं नोट के हो हो दोस्तों अगर आपको रीवियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करते हैं या तो फिर डिस लाइक यूज उफ ट्रामोक सिवी डाय सिरफ की ट्रामोक सिवी डाय सिरफ का उप्योग के से करते हैं ट्रामोक सिवी डाय सिरफ का उप्योग यूहानु चंग्रमान के उप्चार में किया जाता है ट्रामोक शिवी डाइच इडाइच फिर्फ साइड एफेक्ट ने की ट्रामोक शिवी दवा का दूश फर्भाव Common side effect of ट्रामोक शिवी शिवी रेशस भुमेटी, यिक रियोक्षों, चिय यह एंड डाइरिया इस दवाक अपने डॉक्टर की सला के आनुसर खुरा का और आवदी में प्योग करने से पहले दिशाओं के लिए कल की जांस करें पानी में अच्छी तरह से मिला कर हिलाएं उप्योग ट्रामुक सीवी सुखी सिरप को दिन के बाद लिया जाना चाहिए इसे पेट की परिशानियों से बचने में मदद मिलेगी। इसे ट्रामुक सीवी ड्राइशिरप याने की सुखी सिरप काम करता है। ट्रामुक सीवी ड्राइशिरप इस एपनेशन ऑप टू मेडिसिन। और अभुलेनिक एसीड मॉक्सिसिलीन इजन एंटिवाइटिक इट्स वार्क वाइप प्रिवेंटिंग फोर्मेशन ऑफ दी वेक्टेरियल टेक्टिव कोभरिंग इसेंटियर फोर्दी भाइवल ओब वेक्टेरिया अभुलेनिक एसीड इजे लेक्टोमास एभीटर विच स्टेंट सेंड एंट्स दी एक्टिवेटी एम्योक्सिलीन एगेंस वेक्टेरिया ट्रामुक्सिवी सिरफ दो दावईयों का एक संयोजन है और अभुलेनिक एक एंटिवाइटिक है एक वेक्टियक और सुरच्छा तमक बनाने से रोखता है जिवानों के असित्व के दोस्तों एगर आप बड़े और अपने अगर अल्गॉल पिके रखा हुआ है तो आप ट्रामुक्सिवी नहीं ले तो बेटर है क्योंकि से आपका कीटनी लिवर फे बुरा इफेक्ट पढ़ बढ़ चकता है इससे आपका कीटनी खराप हो सकता है दोस्तों यूज़ करना चाहते हो तो डोक्टर की एडवाइस से यूज़ करें क्यूंकि इन में भी बच्चों को मा प्रोपर रूप से बच्चों को लेक्टेसन नहीं करा पाते हैं दोस्तों टामोक सीवी की पेकिंग सीरप और टेबलेट दोनों में ही आते हैं तो अगर आप बड़े के रिलेड़ कोई पोलम हो तो आप डोक्टर की एडवाइस से टामोक सीवी यूज़ करें दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लिस लाइक कमेंट शेरो और सब्सक्राइब जरू करें और साथ ही बेल आइकोन का बटन दबा दें हमारे चैनल पर है जरूट लाइक या तो फिर डेश लाइक करें और कमेंट हाँ जरूट है